नाग पंचमी भार्ती संस्कृति का महित्वपून पर्व है जो पत्य एक वर्ष शाविन मास की पंचमी तिथी को मनाया जाता है इस दिन विशेश रूप से नागों की पूजा की जाती है जिने हिंदु दर्व में सर्प देपता माना जाता है नाक पंचमी के दिन लोग घरो, देवस्थलो और सारविजिलिंग स्थानों पर नागों की तस्वीरे या मूर्तिया स्थापित कर उनकी पूजा अर्चना करते हैं इस पर्व के माध्यम से नागों की कृपा प्राप्त करने और उने शान्त करने की मनो कामना की जाती है इस साल नाक पंचमी 9 अगस्त को मनाई जाएगी वही हम आपको कुछ ऐसे उपायों के बारे में बताने जा रही हैं जो आपने अगर नाक पंचमी के दिन किये तो भगवान शिव आपसे प्रसंद होंगे और आपको उनकी असीम कृपा प्राप्त होगी नाक पंचमी के दिन भगवान शिव को प्रसंद करने के लिए अपने पूरवजों की पूजा करें घर के आंगन या पूजा स्थल पर एक चटाई विचा कर और पीपल के व्रिक्ष के नीची जाकर पंडितों से पित्रों की पूजा करवाएं इस दिन शिव भजन, कीर्तन और रात्री जागरन का आयोजन करें इस दिन दानपुन्निक का भी विशेश महित्व है गरीबों और जरूरत मंदों को भोजन वस्त्रिया अन्य सहाइतात प्रतान करें बस नाग पंचमी भगवान के अच्चे प्रीज़र नाग देशा का जिसे परव मनाया जाता है तो 53 मेने चिव भजन की पंचमी को नाग पंचमी तरूप में बनाते हैं और नाग पंचमी के दिन जो भी लोग भगवान शिव की पूजा करते हैं और नाग देशा की पूजा करते हैं उनके जीवन में कभी समर्चा है उनका अंत होता है और नाग पंचमी के दिन जो भी लोग इसे दो से नाग देशा भी पूजा करेंगे उत्राखन रिशिके से इशिके बेरोर्या के रिपूर्ट